हेलो फ्रेंड वेल्कम बैक टो माई चैनल कम एंड गेट दोस्तों आपने हमारी पहले वीडियो में देखा कि हम क्लास 8 एकसराइज 1.1 के को कैसे सॉल्व करेंगे आज हम डिस्कुस करने वाले हैं को सेकेंड के बारे में तो दोस्तों जो को सेकेंड है वह है राइट अडिट इनवर्स लिखना है तो दोस्तों सबसे श्रॉट ट्रिक में बताने वाला हूं आपको एडिटिव इनवर्स फाइंड करने का तो जैसे एडिटिव पहले तो हम यह जानेगी कि एडिटिव इनवर्स होता क्या है तो कोई भी नंबर जैसे कि A upon B कोई नंबर हो और हमें उसक घगा आं के तो इसी से दोस्तों अब बताईए कि हम यहाँ पर 5 से-5 देट करें गांगे एडि इसको इसी तर दिया हूआगा इसी तरीके से यहां पे जो number दिया हुए a upon b है अब हमें इसमें minus a upon b अगर add कर देंगे तो हमें 0 मिल जाएगा तो minus a upon b हम यहां पे add कर दिया और हमें 0 मिल गया तो वो number जिसको हमें किसी number में add करने पे resultant additive identity मिल जाता है ऐसे number को हम बोलते हैं कि यह number हमारा additive inverse है तो same इसी तरीके से अब जैस तो additive inverse of 2 upon 8 is minus 2 upon 8 same minus 5 upon 9 is अब यहां पे minus है तो minus से minus मिल के plus हो जाएगा तो 5 upon 9 minus 6 upon minus 5 यह minus minus कर जाएगा तो यहां पे क्या हो जाएगा 6 upon 5 तो minus 6 upon minus 5 is 6 upon 5 और यहां पे minus क्योंकि मैनस मैनस कट के plus हो जाएगा और यहां पे हम इसी लिए इसको minus लिखेंगे इसका additive inverse और यहां पे 2 upon minus 9 है तो same इसी तरीके से तो अपॉण माइनस में होगा यह नमबर तो उसे हम प्लस में अडिटिव इन्वर्स लिखेंगे तो तो अपॉण 9 और इस तरीके से 19 अपॉण माइनस 6 तो इसका जो अडिटिव इन्वर्स होगा वो होगा 19 अपॉण 6 आपको हमारा जो यह ट्रिक है वो पसंद आया होगा और आपको और अपको वीडियो अछिर लगी अगर आपको प्रोबलम हुआ तो मुझे comment करके बता सकते हैं और आपको यह वीडियो कैसी लगी आप हमें comment करके बता सकते हैं और please मेरे चैनल को subscribe कर दीजी और अगर आपने upधला icon को press नहीं किया तो plaint कर दीजै जैसे हम आपको आने वाले वीडियो उसकी 症न जिल्दी मिलती रहेंगे धन्यवाद